गुड इवनिंग सभी को, मैं चंदन सिंह आप सभी लोगों का स्वागत करता हूं स्कॉलर्स क्लासेस पे। तो जैसा कि मैंने कल एक छोटा सा वीडियो डाला था जो एसटी डिस्कशन पे था हमारी यूपीएसआई की, तो यूपीएसआई की जो हमने डिस्कस की थी एसटी नंबर टेन, वो हमने कल कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन देखे थे। तो आज मैंने सोचा फिर आपके लिए कुछ इंपॉर्टेंट चीज लेके आऊं जिसमें स्टूडेंट को मैक्सिमम डिफिकल्टी का सामना करना पड़ता है। अभी यूपी PCS का प्री का पेपर हुआ था, उसमें भी हमारा शेडो से क्वेश्चन आया था, आप लोगों ने देखा होगा। तो आप समझ गए होंगे कि Distance एंड Direction में एक टाइप ऐसा है जो सबसे ज्यादा दिक्कत करता है हमारे स्टूडेंट को समझने के लिए, बनाने के लिए। तो मैं आज आपको इसमें एक बेहतरीन ट्रिक की बात करूंगा जिसमें आप लोग क्वेश्चंस को within a seconds, within a seconds का मतलब समझते हैं ना, मतलब एक सेकंड या दो सेकंड के अंदर आपका आंसर जो है मैक्सिमम आपका आंसर आ जाएगा। मैं आपको एक ऐसा हिंट दूंगा। तो अगर सभी लोग इस चैनल पर जुड़े हुए हैं तो वीडियो को जरूर शेयर कीजिएगा और लाइक कीजिएगा, और जो लोग नए सब्सक्राइबर हों वीडियो को शेयर करने के साथ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा ताकि आपको मेरी हर छोटी-छोटी वीडियो ट्रिक की मिलती रहेंगी। तो आज मैं आपके साथ बात करूंगा शेडो की। शेडो का मतलब, अब ये शेडो होती क्या है? देखो बेटा, हमेशा एक बात ध्यान रखना, शेडो, शेडो हमेशा दो तरफ ही कंडीशन पर बनती है। पहला पॉइंट देखिए, पहला पॉइंट क्या है गाइस आपका कि पहला पॉइंट क्या है गाइस आपका कि जो आपकी शेडो है वो आपकी दो कंडीशन पर बनती है। पहला, पहला ध्यान रखिएगा, आपकी शेडो बेटा या तो लेफ्ट बनेगी या फिर आपकी शेडो राइट बनेगी। मैं आपको बहुत ही बारीकी से आप लोगों को ट्रिक के साथ बता दूंगा विद कॉन्सेप्ट। तो या तो शेडो बनेगी लेफ्ट की तरफ या फिर शेडो बनेगी आपकी कहां, राइट की तरफ। तो एक बात ध्यान रखिएगा, शेडो के केवल दो ही कारण है बनने के, या तो लेफ्ट की तरफ और या फिर आपका राइट की तरफ। तो लेफ्ट को क्या बोलते हैं बेटा हिंदी में, बाईं तरफ, या फिर राइट की अगर हम बात करें तो शेडो कहां बनेगी, दाईं तरफ। पहली कंडीशन, या तो शेडो बनेगी लेफ्ट या शेडो बनेगी राइट। दूसरी बात ध्यान रखिएगा बेटा कि या तो शेडो बनेगी हमारी फ्रंट में या फिर शेडो हमारी बनेगी बैक में। और फ्रंट का मतलब बेटा क्या होता है हिंदी वाले बच्चे, फ्रंट का मतलब या तो शेडो बनेगी आगे की तरफ या फिर शेडो बनेगी आपकी पीछे की तरफ। क्या मेरी ये बात भी सभी लोगों को समझ में आई? शेडो हमेशा दो तरफ ही बनेगी, या तो बाईं तरफ या दाईं तरफ, या फिर आगे या फिर पीछे। इसके अलावा शेडो बेटा कभी ऊपर और नीचे तो बनेगी नहीं। आप सभी को पता होगा बेटा, कभी ऊपर ना शेडो बन सकती है, ठीक है, और ना नीचे। शेडो हमेशा या तो बाईं तरफ बनेगी या दाईं तरफ बनेगी या आगे की तरफ बनेगी या फिर पीछे की तरफ बनेगी। क्या ये बात इतनी समझ में सभी लोगों को आ गई? हाँ जी, ठीक है।
अब इसके बाद क्या और क्या हो सकता है पॉइंट? भाई शेडो राइट और लेफ्ट तो बनेगी, हमें पता चल गया, बैक और फ्रंट भी बनेगी, लेकिन आखिर ये बनेगी कब? तो बेटा ये शेडो बनेगी मॉर्निंग में, ठीक है, या तो बनेगी सुबह सुबह, बात समझ में आ गई, मॉर्निंग का मतलब कब? सुबह सुबह, और या फिर शेडो बनेगी आपकी कब बेटा? इवनिंग में। इवनिंग का मतलब बेटा कब? शाम को। अब कोई लोग ये मत समझिएगा कि अंधेरे में शेडो कैसे बन जाएगी। बेटा शाम का मतलब क्या कह रहा है? शाम का मतलब हम इंग्लिश वाले बच्चों को बताएं, शाम का मतलब होगा बिफोर सनसेट, सूर्य डूबने से एकदम पहले। और हम सभी को पता है सुबह की बात कब कर रहा है? आफ्टर सनराइज, यानी कि सूर्य निकलने के एकदम बाद। तो अब हम लोगों ने पढ़ रखा है sunrises in the sunrises in the east, यानी कि सूर्य कहाँ निकलता है सुबह के टाइम पे? ईस्ट में। और शाम के टाइम पर सन कहाँ रहता है बेटा? वेस्ट में। क्यों ये बात समझ में सभी लोगों को आ गई? अरे बोलो भाई, क्या इतनी बात मेरी सभी लोगों को समझ में आ गई कि सुबह के समय सन कहाँ रहेगा और शाम के समय सन कहाँ रहेगा? क्या ये बात समझ में आ गई सभी लोगों को? चलिए इतनी बात समझ में आ गई होगी। अब इसके बाद इंपॉर्टेंट चीज क्या है? देखो जब शेडो आपकी लेफ्ट या राइट में बनेगी तो आपसे या तो वो राइट टर्न लेने को बोलेगा या फिर बेटा आपसे वो लेफ्ट टर्न लेने को बोलेगा। तो लेफ्ट का मतलब हो जाएगा बेटा एंटी क्लॉकवाइज। एंटी क्लॉकवाइज का मतलब समझते हैं ना बेटा हिंदी में, हिंदी वाले बच्चे समझेंगे, इसको बोलते हैं वामावर्त। वामावर्त का मतलब बेटा घड़ी की विपरीत दिशा। एंटी क्लॉकवाइज का मतलब होता है घड़ी की विपरीत दिशा, और राइट का मतलब बेटा हम यहाँ पे कह सकते हैं क्लॉकवाइज। क्लॉकवाइज का मतलब बेटा घड़ी की दिशा, और क्लॉकवाइज का मतलब बेटा हिंदी में क्या होता है? दक्षिणावर्त। दक्षिणावर्त, और दक्षिणावर्त को हम क्या बोल सकते हैं बेटा? घड़ी की दिशा में। तो क्या मेरी ये बात समझ में आ गई सभी लोगों को? बोलो हाँ या ना। तो अभी तक मैंने आपको दो चीज बताई, क्या एक इंपॉर्टेंट चीज, या तो आपकी शेडो बनेगी लेफ्ट में या फिर शेडो बनेगी आपकी राइट में। इसके अलावा शेडो और तो बन सकती है, तो या तो आगे की तरफ बनेगी या फिर पीछे की तरफ बनेगी, और तो शेडो कहीं बनेगी नहीं। फिर दूसरी बात मैंने क्या बताई, शेडो या तो आपकी मॉर्निंग में बनेगी और या तो फिर इवनिंग में बनेगी। और अगर मॉर्निंग में बनेगी तो सन कहां पर रहेगा? ईस्ट में। और अगर इवनिंग में बनेगी तो सन कहां पर रहेगा? वेस्ट में। क्या मेरी ये बात समझ में आई? ठीक। अब राइट डिग्री राइट मुड़ने को कहेगा 90 डिग्री। अब आपको पता है कि अगर हमसे उसने नहीं कहा है कि 45 डिग्री, 30 डिग्री, 60 या कोई एंगल के बारे में बात नहीं किया गया है, तो हम स्टैंडर्ड कितना डिग्री टर्न कराते हैं? 90 डिग्री, ठीक है। और अगर लेफ्ट की बात करेगा तब भी हम टर्न कितना कर लेंगे? 90 डिग्री। ये स्टैंडर्ड डिग्री होती है जो मूव कराई जाती है। तो क्या इतनी बात समझ में आई?
अब मेरी एक छोटी सी बात ध्यान रखिएगा, इसमें मैं ट्रिक क्या बता रहा हूं, एक सिंपल सी ट्रिक है जिसको सवाल को देखते आप झट से देख के ही सॉल्व कर दोगे। ट्रिक क्या है कि आपका सन मॉर्निंग में या इवनिंग की बात करेगा। अब आपके जैसे मान लीजिए मॉर्निंग की बात कर रहा है तो सन ईस्ट में है, अगर इवनिंग की बात कर रहा है तो सन वेस्ट में है। अब एक बात ध्यान रखिएगा, आपको बेटा कुछ नहीं करना है, आप क्या करिएगा, जिसकी परछाई दी गई होगी, जिसकी परछाई दी गई होगी या तो लेफ्ट दी होगी या राइट दी होगी। मेरी बात समझिएगा, या तो परछाई लेफ्ट दी होगी या फिर कहां दी होगी, राइट दी होगी। तो आपको कुछ नहीं करना है, आप क्या करिएगा, सन का लेफ्ट और राइट निकाल दीजिएगा बस। और जिसकी आप लेफ्ट और राइट निकालेंगे ना, यानी जिसकी परछाई का लेफ्ट राइट निकालेंगे, ये उसकी Direction हो जाएगी। क्या मेरी बात समझ में आई? अगर नहीं समझ में आई होगी तो हम क्वेश्चन में आपको इसको समझा देंगे बड़ी आराम की तरीके से, कोई इसमें दिक्कत की बात नहीं है। तो एक बात ध्यान रखिएगा कि मैंने आपको क्या बताया, फिर से शैडो बनेगी या तो लेफ्ट या राइट, पहला पॉइंट, या तो फ्रंट में या फिर बैक में, कभी शैडो ऊपर और नीचे नहीं बनेगी बेटा, कभी ये मत सोचना, ठीक है। उसके बाद शैडो या तो मॉर्निंग में बनेगी बेटा या तो फिर इवनिंग में बनेगी, ठीक है, रात में तो बनेगी नहीं भाई, अंधेरे में छा-, छाया कैसे बनेगी परछाई। तो देखो, या तो जब सुबह की बात करेगा तो सन कहां रहेगा, ईस्ट में, और शाम के समय सन कहां रहेगा, वेस्ट में, ठीक है। इसके बाद आपसे राइट टर्न करने को बोलेगा तो 90 डिग्री क्लॉकवाइज, लेफ्ट टर्न करने को बोलेगा तो यानी कि बेटा क्या, 90 डिग्री एंटी क्लॉकवाइज। क्या मेरी बात समझ में आ गई? इसके बाद ट्रिक में मैंने क्या कहा कि आपको जिस पर्सन की परछाई दी गई होगी उसी का लेफ्ट या राइट निकाल देना, बस खत्म सवाल। इसका आप नोट कर लीजिएगा। मैं सवाल पे आता हूं, ठीक है। सवाल क्या है, कुछ इस तरीके का, आप सब लोग देखिए। पहला सवाल आपकी स्क्रीन के ऊपर कुछ ये रहा इस तरीके से। अब आप देखो बेटा, इसमें बात कब की कर रही, कब कर रहा है क्वेश्चन में, समझना क्या कह रहा है। On a morning Ram and Ramesh were standing facing to each other. अब एक बात ध्यान रखना बेटा, दो ही लोग आपस में बात करेंगे, कभी दो से ज्यादा लोग आपस में बात नहीं करेंगे। क्या मेरी बात को समझ में आ गया? ऐसा मत सोच लेना कि चार लोग बात कर रहे हैं, ठीक है ना, ऐसा भी कभी नहीं होगा। केवल जब बात करेंगे तो केवल दो लोग, और वो भी आमने सामने बात करेंगे। अगर एक इधर फेस करके बात कर रहा है तो एक सामने फेस करके बात करेगा, ध्यान रखना। तो the shadow of Ram fell exactly to the left of Ramesh, on which direction Ram is facing. Hindi में पढ़ते हैं। एक सुबह, देखो बेटा, ऑन अ मॉर्निंग की बात कर रहा है, ऑन अ मॉर्निंग की बात कर रहा है, तो बेटा अब आप बता दो सभी लोग कि मॉर्निंग की बात कर रहा है तो मॉर्निंग में बेटा सन कहां पर होगा? अरे बोलो भाई, सन कहां पर होगा आपका? ईस्ट में होगा। कहां पर होगा बेटा सन आपका?
ईस्ट में होगा। कहां पर सन होगा बेटा आपका? ईस्ट में होगा। अब देखो, एक सुबह राम और श्याम एक दूसरे से बात खड़े कर रहे थे। राम की छाया, देखो बेटा यहां से पढ़ो, राम की छाया रमेश के बाईं ओर पड़ रही है, तो यानी कि किसके बाईं ओर पड़ रही है? रमेश के बाईं ओर। और मैंने आपसे क्या कहा था कि जिसकी शेडो दी गई होगी आप सन का बस वही लेफ्ट या राइट निकाल देना। तो यहां पे आपको बाईं ओर दिया हो गया है, तो यानी कि हम सन का यहां पे क्या निकाल देंगे? लेफ्ट। तो अब बताओ अगर सन ईस्ट का लेफ्ट क्या हो जाएगा बेटा? ईस्ट का लेफ्ट तो नॉर्थ हो जाएगा ना। अरे बोलो भाई हाँ या ना? ईस्ट का लेफ्ट क्या हो जाएगा बेटा? नॉर्थ हो जाएगा। और आखिर ये नॉर्थ में देख कौन रहा है? जिसका परछाई थी, जिसका बायां दायां था। तो आखिर ये बायां था किसका? रमेश का। आखिर ये बायां किसका था? रमेश का। यानी कि नॉर्थ में कौन देख रहा है बेटा? रमेश। नॉर्थ में कौन देखेगा बेटा? रमेश। और रमेश के सामने कौन था? एकदम राम। या और राम फिर इसका मतलब कहां देखेगा? राम फिर बेटा इसका मतलब देखेगा साउथ में। और आपसे क्वेश्चन में पूछा किसका है कि राम का मुख किस दिशा में है, तो राम का मुख बेटा किस दिशा में हो जाएगा? साउथ। क्या मेरी ये बात समझ में आई सभी लोगों को? क्या मेरी ये बात समझ में आई? क्या मेरी ये बात सभी लोगों को समझ में आई कि आंसर कैसे हम लोग निकालेंगे ओरली? क्या बात समझ में आई? बहुत ही प्यारे लॉजिक थे। और अगर हो सकता है कि किसी को नहीं समझ में आया होगा तो एक बार वीडियो को ना दोबारा से रिमाइंड करके देखना, ठीक है ना, बिल्कुल समझ में आएगा। और इस प्रश्न का उत्तर हो जाएगा मेरा ऑप्शन नंबर बी। ठीक है, चलिए अगला सवाल आपके स्क्रीन पे कुछ ये रहा। इसमें क्या बात कर रहा है? देखो बेटा, इसमें बात कर रहा है ऑन इवनिंग की। कब की बात कर रहा है बेटा? एक शाम की। अब आप बताओ, अगर शाम की बात करेगा तो सन कहां होगा? अगर शाम की बात करेगा तो सन होगा वेस्ट Direction में। कहां पर होगा बेटा सन आपका? वेस्ट Direction में होगा। कहां पर होगा बेटा सन आपका? वेस्ट Direction में। ठीक है, राम और सीता आपस में बात कर रहे थे। यदि इस समय सीता की छाया राम के दाईं ओर पड़ रही है, राम के दाईं ओर, तो यानी कि सन का भी हम क्या ले लेंगे? राइट ले लेंगे। अब बताओ वेस्ट का राइट क्या होता है? वेस्ट का लेफ्ट हो जाएगा बेटा साउथ, राइट क्या हो जाएगा? नॉर्थ। ये देखो वेस्ट का राइट हो जाएगा क्या? नॉर्थ, और लेफ्ट क्या हो जाएगा? साउथ। तो राइट पड़ रही है यानी कि नॉर्थ में पड़ रही है। तो नॉर्थ में आखिर पड़ किसकी रही है? जिसकी जिसकी परछाई दी थी। किसकी दी थी परछाई? राम की। यानी कि राम कहां देखेगा फिर? नॉर्थ में। राम कहां देखेगा? नॉर्थ में। और सीता कहां देखेगी? तो इसका मतलब सीता तो फिर साउथ में देखेगी। और किसका पूछा है आपसे कि सीता किस दिशा में देख रही है? तो सीता किस दिशा में देख रही है बेटा? साउथ में देख रही है। ये हमारे इस प्रश्न का आंसर हो जाएगा, यानी कि ऑप्शन नंबर ए। क्या सवाल में कोई दम था? अरे बोलो भाई, क्या सवाल में कोई दम था? कोई दम नहीं था। बिना पेन पेपर के भी आप इस क्वेश्चन को सॉल्व कर लोगे मेरी ट्रिक से, ठीक है। और अगर ट्रिक अच्छी लग रही हो तो वीडियो को लाइक जरूर कर देना, ठीक है, और अपने कमेंट से जरूर बताना समझ में आया कि नहीं आई।
अब देखो ड्यूरिंग सनसेट, ड्यूरिंग सनसेट की बात यानी कब करी जाएगी? सूर्य अस्त। सूर्य अस्त का मतलब यानी कि शाम की बात की जा रही है, और शाम के समय सन कहाँ रहता है? अरे बोलो भाई, शाम के सन समय कहाँ रहता है? वेस्ट में रहता है। अब देखो क्या कह रहा है, सुमित और अमित लड़ रहे हैं, सुमित की छाया अमित की बाईं ओर पड़ रही है, सुमित की छाया अमित के बाईं ओर, यानी कहां पड़ रही है? बाईं ओर, किसके? अमित के। तो सन का बायां कहां हो जाएगा बेटे? साउथ हो जाएगा। तो ये साउथ में आखिर होगा कौन? ये साउथ में आखिर होगा तो वही जिसकी परछाई दी थी। आखिर ये परछाई दी किसकी थी? अमित की। तो यानी कि अमित कहां देखेगा बेटा? साउथ में। तो दूसरा कौन था बेटा? साउथ, यानी कि सुमित। और सुमित कहां देखेगा बेटा? नॉर्थ में। आपसे पूछा किसका आंसर है? अरे बोलो भाई, अमित की किस दिशा में देख रहा है? तो अमित बेटा कहां देखेगा? साउथ में देखेगा। अमित कहां देखेगा बेटा? साउथ में देखेगा। और आपका प्रश्न का आंसर क्या हो जाएगा? दक्षिण हो जाएगा। क्या मेरी बात समझ में आई सभी लोगों को? क्या समझ में आई सभी लोगों को? वीडियो को कमेंट करके जरूर बताइएगा क्या मेरी ये ट्रिक आपको अच्छी लग रही है। एक बात मैं और कहना चाहूंगा इसी प्रश्न में, देखो बेटा, अगर परछाई या तो राइट बने या लेफ्ट बने, मेरी बात को एकदम बड़े प्यार से समझना, या तो परछाई लेफ्ट बने या फिर राइट बने, दो ही परछाई बनेगी, या तो परछाई राइट बनेगी या लेफ्ट बनेगी। तो आप हमेशा दो पर्सन का जो फेस होगा या दोनों प्रश्न या इस प्रश्न का जो उत्तर होगा वो या तो बेटा नॉर्थ आएगा या फिर आंसर आपका क्या आएगा? साउथ आएगा। याद रखिएगा, या तो उत्तर आपका आंसर होगा या फिर दक्षिण आपका आंसर होगा, कभी पूरा पश्चिम आंसर नहीं होगा, आंसर हमेशा आपका इन दोनों में ही से ही निकल कर आएगा। ठीक है, एक तरीका बता दिया मैंने आपको। अगर परछाई या तो राइट तरफ बन रही है या लेफ्ट तरफ बन रही है बेटा, तो या तो पर्सन का जो फेस होगा या तो वो नॉर्थ में होगा या फिर साउथ में होगा, कभी ईस्ट और वेस्ट में नहीं होगा। क्या मेरी बात समझ में आ गई? चलो अगला क्वेश्चन की बात करें। इस क्वेश्चन को देखते हैं तो पता चलता है कि in a morning, in a morning का मतलब बेटा ये सुबह सुबह की बात चल रही है। सुबह सुबह की बात का मतलब बेटा कब, यानी कि सुबह सुबह की बात चल रही है, तो सुबह में हमारा सन रहेगा वो किस Direction में रहेगा? अरे बच्चों बोलो भाई, ईस्ट में रहेगा। ईस्ट में रहेगा तो कविता और रीता एक दूसरे से बात कर रहे थे। यदि इस समय कविता की परछाई रीता के ठीक बाईं ओर, सन का हम क्या निकालेंगे बेटा? बायां। सन का हम क्या निकालेंगे? बायां। तो आखिर सन का बायां क्या होगा भाई? अरे सन का बायां तो सर नॉर्थ होगा। हम तो कह सकते हैं कि सन का बायां, बायां क्या हो जाएगा? नॉर्थ हो जाएगा। तो भैया आखिर ये नॉर्थ में फेस किसका है? जिसकी परछाई थी। फेस किसका है बोलो फिर से? जिसकी परछाई थी। तो परछाई थी किसकी? रीता की। यानी कि नॉर्थ में कौन देखेगा बेटा? रीता देखेगा। अपोजिट में कौन था बेटा? कविता। तो कविता कहाँ देखेगी बेटा? इसका मतलब कविता इसका मतलब देखेगी कहां पे बेटा? साउथ में। किसका पूछा है? कविता का पूछा है। आंसर साउथ मार दो, क्या हो जाएगा आंसर इसका? साउथ। इसका करेक्ट ऑप्शन क्या हो जाएगा? साउथ। बताओ क्या सवाल में दम था? अरे बोलो भाई, क्या सवाल में दम था? कोई दम नहीं था।
अब बच्चा इसमें बहुत ज्यादा कॉम्प्लिकेटेड हो जाता है, फंस जाता है। वो सोचता है कि मैं इसका आंसर कैसे बताऊं, वो दो लोगों को आपस में खड़ा करेगा, फिर परछाई मारेगा, फिर ऐसे। तो एग्जाम टाइम में बेटा इतना टाइम नहीं है, आपसे कंपटीशन करने वाला आपसे दस गुना रफ्तार से आगे बढ़ रहा है। एक बात ध्यान रखना, अगर किसी ने एग्जाम में सक्सेस होना है तो आपके पास बेसिक प्लस ट्रिक दोनों की जानकारी होनी चाहिए। बेसिक तो चलो भाई आपको खड़ा कर दिया, लेकिन बेटा दौड़ने के लिए आपको ट्रिक की जरूरत पड़ेगी, ठीक है। चलिए अगला सवाल आपके स्क्रीन पे कुछ ये रहा। इसमें क्या कह रहा है, एक सुबह, अरे बोलो भाई सन कहाँ होगा बेटा? सन तो होगा ईस्ट में ना। अरे बोलो भाई सन कहाँ होगा? ईस्ट में होगा। दो दोस्त बात कर रहे हैं, सुमित और मोहित, ठीक है, एक दूसरे से बात कर रहे थे। इस समय सुमित की परछाई मोहित के ठीक दाईं ओर, यानी किसके दाईं ओर? अरे बोलो भाई दाईं ओर किसके? मोहित के, यानी कि ईस्ट का भी हम क्या निकालेंगे? राइट। तो ईस्ट का राइट क्या हो जाएगा बोलो भैया? अरे ईस्ट का राइट क्या हो जाएगा भैया? साउथ हो जाएगा। साउथ यानी साउथ में किसका फेस? अरे बोलो भाई साउथ में किसका फेस? मोहित का। साउथ में किसका फेस? मोहित का। तो फिर सुमित कहाँ देखेगा? तो फिर सुमित कहाँ देखेगा बोलो बेटा? तो फिर सुमित तो देखेगा सर जी नॉर्थ में। सुमित कहाँ देखेगा भैया? नॉर्थ में। किसका पूछा है? सुमित का पूछा है सर जी। तो आंसर भी क्या दे दें भैया? नॉर्थ दे दीजिए। तो यानी कि इस प्रश्न का आंसर क्या हो जाएगा? नॉर्थ हो जाएगा। क्या बताओ इस प्रश्न में कोई दम था? क्या लगता है आपको इस प्रश्न में कोई दम था? ऐसे ही हम लोग ओरली सॉल्व कर रहे हैं, ठीक है। तो अगला सवाल आपकी स्क्रीन के ऊपर ये रहा, ठीक है। अब आप लोग इस सवाल का जवाब दे सकते हो, मुझे नहीं लगता है कि इसमें कोई दम है। देखो एक सुबह की बात कर रहा है, यानी कि इन अ मॉर्निंग की बात कर रहा है, तो मॉर्निंग की बात कर रहा है तो बेटा सन कहां पे होगा आपका? ईस्ट में होगा, ठीक है। तो अमित और जया एक दूसरे से बात कर रहे थे। इस यदि इस समय अमित की परछाई ठीक उसके दाईं ओर, तो यानी कि सन का राइट क्या हो जाएगा बेटा? अरे बोलो भाई साउथ। तो यानी कि इधर कौन हो जाएगा आपका? अमित देख रहा है। तो फिर नॉर्थ में कौन देखेगा? अरे बोलो भाई नॉर्थ में कौन देखेगा? जया। तो फिर यानी कि आपका इस प्रश्न का पूछा क्या है? अमित का मुंह किस दिशा में? तो अमित का मुंह तो साउथ में है, ये आपका रहा आंसर। जया का पूछता तो नॉर्थ इसका आंसर हो जाता, ठीक है। तो दोनों में किसी का भी पूछे, हमें तो दोनों के बारे में पता है। क्या बात समझ में आई कि नहीं आई? जल्दी से बोलो। अगला क्वेश्चन आपके स्क्रीन पे ये रहा। अब देखो बेटा, अब शाम की बात कर रहा है, तो शाम के समय सन कहाँ रहेगा बेटा? वेस्ट में रहेगा। वेस्ट में रहेगा तो दीपक और रोहन एक दूसरे से बात कर रहे थे। यदि इस समय दीपक की परछाई रोहन के ठीक दाईं ओर, क्या बेटा दाईं ओर किसके? रोहन के। तो सन का भी क्या निकाल लेंगे? राइट। तो सन का राइट यानी क्या हो जाएगा? नॉर्थ हो जाएगा। तो नॉर्थ में कौन देखेगा बेटा? रोहन। नॉर्थ में कौन देखेगा बेटा? रोहन। तो फिर इसका मतलब दीपक कहाँ देखेगा? अरे बोलो भाई जल्दी से फटाफट बोल दो, दीपक कहाँ देखेगा? साउथ में देखेगा। तो दीपक कहाँ देखेगा बेटा? साउथ में देखेगा। किसका पूछा है? रोहन का पूछा है। तो रोहन कहाँ देख रहा है? नॉर्थ। ये हमारा आंसर हो जाएगा। तो रोहन कहाँ देखेगा? नॉर्थ में। आंसर हो गया। क्या मेरी बात समझ में आई कि नहीं आई? जल्दी से बोलो, क्या मेरी बात समझ में आई कि नहीं आई? बिल्कुल समझ में आई होगी। और मुझे लगता है this is the best approach for solve shadow question to every exam.
I know आप सभी लोग जानते हो कि कंपटीशन के दौर में हमें ज़्यादा लोड पड़ता जा रहा है, ठीक है। ऐसे ही ट्रिक हम अपनी क्लास में बात करते हैं, मुझे समय मिलता है तो मैं आपके साथ डिस्कस कर लेता हूँ ट्रिक के बारे में, ठीक है। ऐसे ही जब मैं आ, कभी वीक में आपको एक दो क्लास अगर चाहिए ट्रिक की तो उसमें कमेंट करके जरूर बताइएगा। मैं ऐसे ही जो मुझे लगता है कि जिसने बच्चों की डिफिकल्ट होगा मैं वही क्लास आपके लिए कमेंट सेक्शन में जो बताओगे कि सर इसकी क्लास लेके आइए, या सर ये टॉपिक की क्लास, या सर इस टॉपिक में इस सेक्शन की क्लास, या सर इस टॉपिक में मुझे ये दिक्कत होता है, तो जब आप कमेंट करोगे तब फिर मैं कमेंट में बताऊंगा कि पढ़ के फिर मैं उसकी क्लास आपके साथ लेके डिस्कस आऊंगा। जैसे बहुत सारे स्टूडेंट की डिमांड थी सर Shadow Based लाइए, सर कुछ बढ़िया कॉन्सेप्ट के साथ, ये मैं आपके साथ ले आया, ठीक है। तो अब आप समझ गए आ गए ना कि क्या हमें करना है। अब दूसरी बात बेटा, परछाई राइट और लेफ्ट बन जाए तो ठीक है, लेकिन जब फ्रंट और बैक बनेगी तब क्या होगा? तो एक बात हमेशा ध्यान रखना मेरे चीतों कि अगर परछाई या तो फ्रंट में बने या फिर बैक में बने तो आंसर हमेशा या तो ईस्ट आएगा या फिर वेस्ट आएगा, और दोनों लोगों का फेस भी इसी Direction में होगा। अब एक बात बताओ, अगर मान लो मेरी परछाई मेरे पीछे पड़ रही है तो इसका मतलब मैं तो सामने दिख रहा हूं, सामने से लाइट आ रही होगी। अगर सामने से कोई लाइट आ रही है मेरी परछाई पीछे लग पड़ेगी, और पीछे से कोई लाइट आ रही है तो मेरी परछाई आगे पड़ेगी। बस सिंपल सा कॉन्सेप्ट है, बहुत आसान कॉन्सेप्ट है। देखो कैसे, ऑन अ मॉर्निंग, मॉर्निंग यानी कि कब, सुबह, तो सुबह की बात यानी कि सन कहाँ होगा, ईस्ट में। तो क्या कह रहा है, दो लोग आपस में बात कर रहे थे, इस समय सुमित की परछाई ठीक उसके पीछे। अरे कॉमन सेंस बताओ, अगर सुमित इसका मतलब सामने देखेगा तभी ना उसकी परछाई पीछे पड़ेगी, और लाइट कहां से आएगी, ईस्ट से। तो भैया इसका मतलब अगर मैं सामने देखूंगा तभी ना लाइट मुझे क्रॉस करके मेरी परछाई पीछे पड़ेगी। तो इसका मतलब है कि सुमित कहाँ देख रहा होगा, ईस्ट में। सुमित कहाँ देख रहा होगा, ईस्ट में। तो इसका मतलब है कि आपका मोहित किस Direction में देख रहा होगा, फिर मोहित देख रहा होगा आपका वेस्ट में। लो आंसर कितना खत्म। आगे पीछे वाले में तो बेटा कोई दिक्कत होती ही नहीं है, आगे और पीछे वाले में तो बेटा कोई दिक्कत नहीं होती। दिक्कत होती है कहां, जब हम लोग राइट दाएं। तो उसकी मैंने आपको प्रॉब्लम हटा दी, दूर कर दी, और मैंने टोटल नाइन क्वेश्चन सॉल्व किया विदाउट वेस्टिंग टाइम, क्योंकि बहुत सारे लोग इस नौ क्वेश्चन में एक घंटे का समय लेते हैं। बहुत सारे आप लोग कभी वीडियो देखा होगा और पढ़ते भी होगे, यूट्यूब पे कई जगह देखा भी होगा, अब यूट्यूब देख रहे हो देखा भी होगा। नौ क्वेश्चन कराने के लिए लोग एक घंटे का समय ले लेते हैं, और मैंने मैक्सिमम मुझे लगता है अभी तक मैंने पंद्रह मिनट भी ठीक से लिया नहीं होगा। इस पंद्रह मिनट में मैंने आपको नौ क्वेश्चन करा दिए। और अब आप सोचो, मैं आपको पचास मिनट में बेटा मैं आपको दो दो सौ क्वेश्चन भी करा देता हूं, ठीक है। तो वो अप्रोच ट्रिक कुछ ऐसी होती है। अब आप लोग वीडियो के कमेंट सेक्शन में करके बताना कि आपको ये वीडियो कैसा लगा।
वीडियो के कमेंट सेक्शन में करके जरूर बताइएगा कि वीडियो आपको कैसा लगा, और उसके बाद चैनल को देख रहे हैं सब्सक्राइब जरूर करना, बेल आइकन की घंटी दबाना, लाइक जरूर करना, ठीक है। और अपनी जो भी प्रॉब्लम हो आपकी वो डिस्कस कीजिएगा कमेंट सेक्शन में कि सर मेरे को ये टॉपिक में ये दिक्कत है, अब इसकी क्लास एक छोटी सी क्लास ले आइए, आपकी वो समस्या मैं सुलझाऊंगा और डिस्कस करेंगे हर प्रॉपर तरीके से ट्रिक्स के लॉजिक के साथ। आई होप आपको मजा आया होगा, वीडियो को आपने एंजॉय किया होगा, ठीक है। फिर मिलेंगे अगली क्लास में एक नए सेशन के साथ, तब तक के लिए थैंक यू क्लास।